नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं साक्षात्कार के गुण क्या हैं और साक्षात्कार के दोष क्या हैं। जैसे कि आपको बताया था कि साक्षात्कार अनुसंधान करने की एक विधि है जिसमें विषय से संबंधित मौखिक सूचनाएँ प्राप्त की जाती हैं। और इसमें क्या होता है कि साक्षात्कार में व्यक्ति को अवलोकन का अवसर भी मिलता है, क्योंकि वो उत्तरदाता से बातचीत करता है। तो बातचीत के दौरान जो वो उत्तरदाता कह रहा है, उसे वो देख, सुनने का तो अवसर मिलता ही है, उसे देखने का भी अवसर मिलता है। और इसके द्वारा अनेक गुणात्मक और प्राथमिक तथ्यों का संकलन किया जाता है। साक्षात्कार का महत्व या गुणों की हम जब बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले इसका बात करते हैं कि इस विधि का मनोवैज्ञानिक महत्व है, क्योंकि साक्षात्कार विधि वो विधि है जिसके द्वारा व्यक्ति का मनोवैज्ञानिक अध्ययन संभव है। क्योंकि जब हम बातचीत करते हैं तो उत्तरदाता के विचार, भावना, धारणा, इच्छा, उनका भी आसानी से अध्ययन संभव हो जाता है, क्योंकि साक्षात्कार के दौरान सूचना द्वारा प्रकट किए गए भावों, चेहरों की मुद्रा जो होती हैं, उनके आधार पर सूचनादाता के मनोवैज्ञानिक व्यवहार और उसकी मानसिक स्थिति का भी अध्ययन करने का मौका साक्षात्कारकर्ता को मिलता है। बातचीत के दौरान भी सूचनादाता के कई मानसिक पक्ष जो हैं, उनसे वो अवगत होता है। तो जो साक्षात्कार है, इसके द्वारा मानव व्यवहार को प्रभावित करने वाले जो मनोवैज्ञानिक तथ्य हैं, उनके अवलोकन और उनका अध्ययन जो है, वो आसानी से किया जा सकता है। इसलिए मनोवैज्ञानिक दृष्टि से ये एक महत्वपूर्ण अध्ययन है या मनोवैज्ञानिक दृष्टि से भी इसका अध्ययन किया जा सकता है। इस विधि के द्वारा अवलोकनकर्ता जो सूचना दाता है, उसका अध्ययन किया जा सकता है। उसके अलावा सभी स्तर के लोगों से सूचना की प्राप्ति इस विधि के द्वारा संभव हो सकती है। यानी कि जैसे शिक्षित हो, अशिक्षित हो या किसी भी संस्कृति से संबंधित जो व्यक्ति है, उनसे संपर्क करके सूचनाएँ आसानी से प्राप्त की जा सकती हैं। क्योंकि साक्षात्कारकर्ता प्रश्नों को जैसा सामने वाला होता है, उसका ज्ञान जिस स्तर का होता है, उसके अनुसार उसे समझा करके जो वो सूचनाएँ प्राप्त करना चाहता है, वो प्राप्त कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ सूचनाएँ प्राप्त होंगी और कुछ नहीं होंगी।
उसके अलावा भूतकालीन घटनाओं का जो अध्ययन है, वो भी साक्षात्कार के माध्यम से संभव होता है। क्योंकि साक्षात्कार जब होता है तो उसके द्वारा जो उत्तरदाता है, उससे उसकी पिछली बातों के बारे में भी जानकारी प्राप्त की जा सकती है। क्योंकि कई घटनाएँ ऐसी होती हैं जिनकी पुनरावृत्ति तो नहीं हो सकती, लेकिन उसके प्रभावों को हम बातचीत के माध्यम से ज्ञात कर सकते हैं। जो उनके बारे में जानकारी प्राप्त, जानकारी रखते हैं, उन लोगों का साक्षात्कार लेने से जिन्होंने उस घटना को देखा है, उससे संबंधित रहे हैं अथवा उससे प्रभावित हुए हैं तो हम उन घटनाओं की जानकारी वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। जैसे स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए लोगों को किन किन कठिनाइयों से गुजरना पड़ा, ये बात हम कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं? जो लोग स्वतंत्रता सेनानी रहे या उस समय के, उस समय उन्होंने समय उन्होंने देखा है तो उनसे हम उस समय की घटनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे वर्तमान में आप देखते हैं कोरोना काल है, अब कोरोना काल में कैसे बंद हुआ, कैसे सब चीज़ें लोक हो गई, लोगों का घरों से आना जाना बंद हो गया। इन घटनाओं की भविष्य में जाकर के अगर कोई व्यक्ति बात करना चाहता तो इस समय के जो लोग हैं वो इसके बारे में अच्छी तरह से वर्णन कर सकते हैं। इसी तरह से अमूर्त घटनाओं का अध्ययन, अमूर्त होती हैं जो दिखाई नहीं देती, तो साक्षात्कार के द्वारा हम उन अमूर्त और अदृश्य घटनाओं का भी अध्ययन करते हैं जो व्यक्ति के विचार, भावनाओं, संवेग, मानसिक स्थिति का अध्ययन करने के बाद प्राप्त की जा सकती हैं। और ये सभी विचार है, भावना है, धारणा है, ये सभी अमूर्त तथ्य हैं और ये मानव के व्यवहार को प्रभावित करते हैं। अध्ययन की दृष्टि से इनका महत्व अत्यंत महत्व है और इनकी जानकारी व्यक्तिगत संपर्क के द्वारा ही प्राप्त की जा सकती है। उसके अलावा पारस्परिक प्रेरणा, साक्षात्कार में कम से कम दो व्यक्ति, दो व्यक्ति कौन होते हैं? एक साक्षात्कारकर्ता और दूसरा सूचनादाता, आमने सामने होते हैं। जैसा कि आपको इसमें प्रारंभ में बताया था कि साक्षात्कारकर्ता प्रश्न पूछता जाता है और उत्तरदाता उसके उत्तर देता जाता है। कई बार अगर साक्षात्कारदाता कहीं अटकता है तो साक्षात्कारकर्ता उसे प्रोत्साहित कर सकता है, प्रेरित कर सकता है और मित्रतापूर्ण दोनों के बीच जब संबंध स्थापित वो कर लेते हैं तो उसके कारण से सूचनादाता अपने गोपनीय और जो महत्वपूर्ण तथ्य है, बातें हैं, उनको भी वो बता देता है। तो ऐसी सूचनाएँ जो अन्य स्रोतों से प्राप्त नहीं हो सकती या जो एक प्रेरणा के माध्यम से वो प्राप्त कर लेता है साक्षात्कार करता। उसके अलावा सूचनाओं का सत्यापन, यानी कि जो सूचनादाता के द्वारा सूचनाएँ दी जाती हैं, उनकी विश्वसनीयता और सत्यता की जाँच जो है साक्षात्कार के दौरान के की जा सकती है। साक्षात्कार के दौरान खोजपूर्ण प्रश्न, पूरक प्रश्न के द्वारा सूचनाओं की सत्यता जानी जा सकती है और साक्षात्कारकर्ता वहाँ उपस्थित रहता है तो कहीं पर भी अगर उसे कोई चीज़ अस्पष्ट लगती है या संदेहास्पद लगती है तो भी वो सूचनादाता के समक्ष उसे स्पष्ट तरीके से पूछ सकता है। यानी कि सूचनाओं के बारे में कहीं भी कोई भी अस्पष्टता होने पर उनका सत्यापन किया जा सकता है। उसके अलावा घटनाओं का अवलोकन, क्योंकि साक्षात्कार में जो है उत्तरदाता और साक्षात्कारकर्ता दोनों आमने सामने होते हैं। वो घटनाओं के बारे में केवल प्रश्न पूछने की वहाँ सुविधा नहीं होती, बल्कि जो वो कुछ कह रहा है उसे अपनी आँखों से अवलोकन भी वो कर सकता है। तो इस तरह से जो सामग्री वो इकट्ठी करता है उसकी सत्यता का जानकारी वो साथ के साथ भी कर सकता है। उसके अलावा विविध सूचनाओं की प्राप्ति, विविध सूचनाओं से तात्पर्य है कि जब जो साक्षात्कार के दौरान अध्ययनकर्ता जो आमने सामने होते हैं तो उनके द्वारा विभिन्न प्रकार की सूचनादाताओं से वो सूचनाएँ प्राप्त कर सकता है। यानी कि किसी भी वर्ग के हों, किसी भी जाति के हों, धर्म के, व्यवसाय के, आयु के, लिंग के, सामाजिक शैक्षणिक स्तर में अंतर होने पर भी साक्षात्कार के द्वारा जो है विभिन्न सूचनाओं को संकलित किया जा सकता है। उसके अलावा लचीली विधि, साक्षात्कार विधि को लचीली विधि माना गया है, विषय वस्तु की दृष्टि से भी और संचालन की दृष्टि से भी, क्योंकि इसमें जो हम जब साक्षात्कार करता क्षेत्र में जाता है तो तथ्य संकलन के लिए जैसा वहाँ पर देखता है आवश्यकता, प्रश्नों को कम करना, ज़्यादा करना या विषय से संबंधित जो है जो भी उसकी आवश्यकता होती है उसके आधार पर वो उसमें परिवर्तन कर सकता है या ज़्यादा लोगों से सूचनाएँ प्राप्त कर सकता है या कम उसे लगता है कि ज़्यादा लोगों की आवश्यकता नहीं है तो वो उनकी संख्या को कम भी कर सकता है। ये साक्षात्कार के गुण थे जो कि अध्ययन को एक अध्ययन की दृष्टि से ये विधि अत्यंत महत्वपूर्ण मानी गई है। लेकिन जहाँ गुण होते हैं, चीज़ों का महत्व होता है, उसके कुछ दोष भी होते हैं, उसकी कुछ सीमाएँ भी होती हैं। इस विधि का प्रयोग हम सभी प्रकार के अनुसंधानों में नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि फिर प्रत्येक साक्षात्कारकर्ता से भी साक्षात्कार के सफल संचालन की अपेक्षा नहीं की जा सकती। क्योंकि साक्षात्कार करने के लिए व्यक्तिगत संपर्क करना और एक इंटरेस्ट लेकर के अध्ययन की दृष्टि से अध्ययन करना ये आवश्यक होता है। कई बार जो अनुसंधान करता है वो शीघ्रतापूर्वक या पूर्ण उत्तरों के आधार पर ही ये समझ लेता है कि जो कुछ बताया गया है वो पूर्ण है। इसके अगर हम सीमाओं का या दोषों का उल्लेख करते हैं तो सबसे पहले इसमें आते हैं दोषपूर्ण स्मरण शक्ति। दोषपूर्ण ये आप जानते हैं कि जो याददाश्त है हमारे व्यक्तित्व के अंदर भूलने का गुण है और समय के साथ साथ चीज़ें या याददाश्त कमज़ोर पड़ती चली जाती है, चीज़ें उतनी याद नहीं रहती। और साक्षात्कार कर्ता की स्मरण शक्ति पर अनुसंधानकर्ता को या साक्षात्कारकर्ता को भरोसा भरोसा करना पड़ता है। प्रत्येक साक्षात्कारकर्ता से यह अपेक्षा नहीं की जा सकती कि वह सभी बातों को याद रख पाएगा, अतः कुछ तथ्यों को भूल जाने या गलत नोट कर लिए जाने की भी संभावना रहती है। यानी क्योंकि साक्षात्कार के दौरान जो है वो तथ्यों को साथ के साथ नहीं लिखा जाता, जब बाद में लिखता है तो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य छूट भी सकते हैं। उसके अलावा जो सूचनादाता है वो भी भूतकाल की सारी घटनाएँ पूरी तरह से उसे याद रहे, ये अपेक्षा उससे नहीं की जा सकती। ऐसी स्थिति में जो संकलित तथ्य अपूर्ण या दोषयुक्त हो सकते हैं। उसके अलावा अभिनति की संभावना। अभिनति होता है पक्षपात, व्यक्तिगत पक्षपात आने की संभावना, क्योंकि सूचनादाता और साक्षात्कारकर्ता के विचार, मूल्य, संस्कृति में भिन्नता होती है और एक ही घटना, प्रश्न और शब्दों का भी अलग-अलग अर्थ लगा सकते हैं। सूचनादाता तो अपने विचार प्रकट करते समय अपने व्यक्तिगत भावों व पक्षपात को जोड़ता ही है, साक्षात्कारकर्ता भी उन्हें ग्रहण करने में पक्षपात से नहीं बच सकता। इसलिए जो संकलित सामग्री है उसमें अविश्वसनीयता या संदिग्धता है उसके बने रहने की संभावना हो सकती है।
उसके अलावा हीनता की भावना। साक्षात्कार के लिए क्या होता है, साक्षात्कारकर्ता को सूचनादाता के कई चक्कर लगाने पड़ते हैं, उसे संपर्क करना पड़ता है और उससे एक कहना चाहिए कि उसके सामने कि भाई हमें साक्षात आपकी ज़रूरत है और आप हमारे प्रश्नों के उत्तर दें। इसके लिए उसे अनेक प्रकार के लोगों के पास जाना पड़ता है, जो उसके साथ अच्छा और बुरा सभी तरह का व्यवहार करते हैं, जिसके कारण से साक्षात्कारकर्ता में हीनता की भावना पैदा होती है, उसके आत्मसम्मान को ठेस लगती है, जिसके कारण कई बार वो महत्वपूर्ण सूचनाओं का संकलन जो है व्यवस्थावश नहीं कर पाता है। उसके अलावा साक्षात्कार दाता पर निर्भरता। साक्षात्कार दाता पर निर्भरता का अर्थ है क्योंकि सूचना किससे इकट्ठी करनी है? जो उत्तर देने वाला है, साक्षात्कार दाता पर। कई बार वो अपनी इस स्थिति का दुरुपयोग भी करता है और साक्षात्कारकर्ता को अपने घर के कई चक्कर लगाने को मजबूर कर देता है कि वे मेरे पास टाइम नहीं है, उस समय आना, इस समय आना। तो वो बहाने बनाकर उसे टालने का प्रयास भी करता है, जिसके कारण से जो ये विधि है पूरी रूप से, पूर्ण रूप से जो है साक्षात्कार दाता की दया पर निर्भर रहती है। उसके अलावा अशुद्ध रिपोर्ट। साक्षात्कारकर्ता द्वारा जो लिखित प्रतिवेदन है उसमें व्यक्तिगत पक्षपात, विचार, भावनाओं का समावेश होने के कारण से रिपोर्ट में अशुद्धता आने की संभावना रहती है और उससे क्या होता है, हमारा अध्ययन प्रभावित होता है। वैज्ञानिक अध्ययन की दृष्टि से ये ठीक नहीं रहता। उसके अलावा कुशल साक्षात्कारकर्ता की समस्या। साक्षात्कार किस पर निर्भर करता है? साक्षात्कारकर्ता पर। साक्षात्कारकर्ता की योग्यता, कुशलता, प्रशिक्षण, बुद्धि, वाक्पटुता एवं बौद्धिक ईमानदारी पर साक्षात्कार की सफलता निर्भर रहती है और सभी साक्षात्कारकर्ताओं से इन गुणों की अपेक्षा नहीं की जा सकती। ऐसे में वो या तो साक्षात्कार का संचालन सफलतापूर्वक नहीं करते या उनके द्वारा संकलित तथ्य जो हैं वो अप्रमाणिक या अविश्वसनीय होते हैं। उसके अलावा खर्चीली प्रणाली, यानी कि साक्षात्कार जो है वो खर्चीली प्रणाली है। समय की दृष्टि से भी, कार्यकर्ताओं की दृष्टि से भी, क्योंकि अलग अलग लोगों से संपर्क करना पड़ता है, कई बार साक्षात्कारदाताओं के कई चक्कर लगाने पड़ते हैं, जिसके लिए अधिक समय भी चाहिए, कार्यकर्ता भी अधिक चाहिए, उनको प्रशिक्षण, वेतन यात्रा के लिए खर्चा आदि के लिए धन की भी अधिक की आवश्यकता होती है। तो इस यह विधि जो है, ये एक खर्चीली विधि मानी गई है। उसके अलावा पृष्ठभूमि की भिन्नता, साक्षात्कारकर्ता और साक्षात्कारदाता दोनों की सामाजिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि में भिन्नता होती है। उनके सामाजिक पर्यावरण, मूल्य, आदर्श, भाषा आदि में विभिन्नता पाई जाती है, जिसके कारण से उनके बीच एक दीवार बन जाती है और वे साक्षात्कार में कठिनाई अनुभव करते हैं तथा शब्दों और घटनाओं का विभिन्न अर्थ, क्योंकि जैसी उनकी पृष्ठभूमि होती है उसके आधार पर वो एक ही शब्द का, घटना का अलग अलग अर्थ लगाते हैं और किस, उसका प्रभाव किस पर पड़ेगा? अध्ययन पर पड़ता है। उसके अलावा अविश्वसनीय और एवं अप्रमाणिक सूचनाएँ। साक्षात्कार द्वारा जो प्राप्त सूचनाओं में विश्वसनीयता और प्रामाणिकता का अभाव पाया जाता है। ऐसी कोई विधि नहीं है जो साक्षात्कार में आने वाले पक्षपात और कृत्रिमता को रोक सके। साक्षात्कारकर्ता और सूचनादाता दोनों के पक्षपात के प्रवेश की पूरी संभावना रहती है, क्योंकि सूचनाएँ लिखने वाले ने कैसे लिखी हैं, इकट्ठा करने वाले ने कैसे इकट्ठी की है, या सूचना देने वाले ने कितनी सत्यता उसमें रखी है, इस बात की जानकारी प्राप्त करना कठिन होता है। उसके अलावा झूठी प्रतिष्ठा का भाव। साक्षात्कारदाता कई बार अपनी झूठी प्रतिष्ठा को बनाए रखने के लिए सही सूचना नहीं देता। जैसे कोई भी राजनेता जातिवाद, बाल विवाह, शराब के पक्ष में अपनी राय नहीं देना चाहेगा, क्योंकि उसे इस बात का डर रहता है ऐसा करने से समाज में जो प्रचलित मूल्य हैं और विश्वास हैं उनके लिए सब चीज़ें विपरीत होगी। अगर हम किसी से पूछते हैं कि आप जातिवाद के खिलाफ है तो वो कहेगा हाँ मैं खिलाफ ही हूँ। बाल विवाह करना चाहते हैं तो क्या उसके पक्ष में है या विपक्ष में है तो कहेगा नहीं विपक्ष में ही है। शराब को सब क्या कहेंगे, नहीं गलत है। तो वास्तविकता उसके मन की क्या है ये जान पाना मुश्किल होता है। इसके अलावा झूठी पर, अपूर्ण सूचनाएँ। साक्षात्कार जो दाता है कई बार जो सूचनाएँ अध्ययन की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकती हैं वो अपनी दृष्टि से उन्हें महत्वहीन समझ करके छोड़ देता है और घटना के बारे में पूरी जानकारी नहीं देता।
वह अपने विचारों को बताने में असमर्थ हो सकता है। ऐसी स्थिति में साक्षात्कार द्वारा संकलित सूचनाएँ अधिक उपयोगी नहीं हो पाती है। उसके अलावा प्रशिक्षण का भाव, साक्षात्कार के लिए कुशल और प्रशिक्षित साक्षात्कार की आवश्यकता होती है, क्योंकि साक्षात्कारदाता को टैकल करना, उससे प्रश्नों के उत्तर लेना, ये सब चीज़ें एक मनोवैज्ञानिक दृष्टि से उसे ज्ञान होना चाहिए कि वो मानव के व्यवहार को किस तरह से संचालित करे। उसे साक्षात्कार संचालन का अनुभव होना चाहिए। किंतु सदैव जो है साक्षात्कारकर्ता इतने दक्ष और प्रशिक्षित हों, ऐसा नहीं होता, ऐसे साक्षात्कारकर्ता जो है वो उपलब्ध नहीं हो पाते। तो कई बार सूचनादाताओं से वास्तविक सूचनाएँ संकलित नहीं की जा सकती हैं। उसके अलावा इसमें समय की भी बर्बादी होती है, क्योंकि सूचनादाता जब अपना जानकारी देता है तो कई बार वो ऐसी चीज़ों के बारे में भी बताने लगता है जो विषय से संबंधित नहीं होती, लेकिन साक्षात्कारकर्ता को मजबूरन उन्हें सुनना पड़ता है, क्योंकि उससे साक्षात्कार जो दाता है उस पर निर्भर होता है तो उसकी इधर उधर की बातें भी उसे सुननी पड़ती हैं। सूचनादाताओं की जो मानसिक स्थिति है उसमें भी असमानता और अस्थिरता होती है। कई प्रश्न और विषयों को उन्हें समझाना एक कठिन कार्य है। भूतकालीन कुछ घटनाएँ ऐसी भी हो सकती हैं जिन्हें याद दिलाने पर वो क्रोधित हो जाए या उत्तेजित हो जाए, लेकिन वो किस बात से क्रोधित होगा या किस बात से उत्तेजित होगा, इस बात की जानकारी साक्षात्कारकर्ता को नहीं होती। तो ऐसी स्थितियाँ जो हैं वो अध्ययन के लिए उचित नहीं रहती और अध्ययन में दोष पैदा होता है या पूरी सूचनाएँ प्राप्त नहीं होती। धन्यवाद।